Hello everyone, a very good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, जैसा कि आप जानते हैं कि आपका कल की क्लास में हमने आपके साथ डिस्कशन किया था सिटिंग अरेंजमेंट पार्ट टू का, और आज हम आपके साथ, आपने थंबनेल में देखा ही होगा कि आज की क्लास का टॉपिक है mirror image and water image. बात करें अगर इस टॉपिक की तो बेटा ये टॉपिक आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में इससे एक या दो सवाल देखने को हंड्रेड परसेंट मिलता ही मिलता है। ठीक है, क्या होता है Mirror Image और Water Image, दोनों के सवालों का डिस्कशन करेंगे और आपको क्लियर करेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, चलिए आइए बात करते हैं सबसे पहले बेटा Mirror Image की। ठीक है, देखो बच्चा, अगर बात होती है आपकी Mirror Image की तो आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है, और वो एक चीज़ क्या होती है कि जब भी आपको किसी भी फिगर का, किसी भी लेटर का, किसी भी नंबर का या फिर किसी भी डायग्राम का Mirror Image निकालना होता है तो उसमें केवल और केवल राइट का लेफ्ट हो जाता है, ठीक है, और लेफ्ट का राइट हो जाता है। ठीक है, यही है क्या बेटा आपकी Mirror Image. ठीक है, तो क्या होगा, राइट का लेफ्ट हो जाएगा और लेफ्ट का राइट हो जाएगा। इसी तरह से Mirror Image के टाइप्स की बेटा अगर हम बात करें कि कितने टाइप के फिगर आप देखते हैं, तो एक तो आप लेटर का Mirror Image देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे जैसे ये ए बना है, ठीक है, या ए का मत देखिए आप बी का देखिए, ठीक, ये आपका बी बना है, आपको इसकी बेटा Mirror Image निकालनी है। तो याद रखिएगा कि ये मिरर के लेफ्ट साइड में आपको बी का एक डंडा दिख रहा है। ठीक, ध्यान से देखिएगा, जैसे ये हमने क्या बनाया, ये हमने इस तरह से आपका बी बनाया, ठीक है, ये एक लेटर है। अब अगर इसका आपको Mirror Image निकालना है तो ये जो लाइन आप देख रहे हो बेटा ये लेफ्ट साइड पे है, तो ये कन्वर्ट हो जाएगी किधर, राइट साइड में। और बेटा ये जो कर्व आप देख रहे हो ये कर्व राइट की तरफ हो रहा है और ये कर्व यहाँ पे लेफ्ट की तरफ हो जाएगा। ठीक है, मतलब एक चीज़ हमने देखी, जो मिरर से दूर था वो यहाँ भी मिरर से दूर है और जो मिरर के पास था वो यहाँ भी मिरर के पास है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक दूसरा लेटर देख लो, सी। अब अगर आपको इसका Mirror Image बनाना है बेटा, तो आपको दिख रहा है कि ये कर्व ओपन हो रहा है राइट साइड में, तो ये कर्व आपका बेटा ओपन हो जाएगा किस साइड में, लेफ्ट साइड में, ठीक है। तो इसी को बेटा हम क्या कहते हैं, Mirror Image कहते हैं। <coughs> Mirror Image कहते हैं। और Mirror Image की एक ही पहचान है कि लेफ्ट का राइट हो जाएगा और राइट का लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको मेरी ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब Mirror Image में बेटा कितने टाइप होते हैं आपको ये देखना है। तो एक तो आपने देखा बेटा लेटर का टाइप होता है, ठीक है। इसी तरह से बेटा अगर हम दूसरा देखें तो नंबर का टाइप भी आपको देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने बनाया वन, अब अगर इसका Mirror Image बनाओगे तो बेटा ये देखो ये लाइन है, ये यहाँ लाइन है, ये आपका लेफ्ट साइड में इधर डंडी जा रही है, यहाँ पे आपका ये राइट में जाएगी, और बेस में एक लाइन है तो बेस में एक लाइन हो गई, ठीक है। तो वन का Mirror Image आपका ये बन गया। इसका कहने का मतलब है कि लाइंस कभी भी कन्वर्ट नहीं होती, बाकी सारा जिधर लेफ्ट है वो राइट हो जाएगा, जो राइट है वो लेफ्ट हो जाएगा, ठीक। इसके बाद <coughs> इसके बाद बेटा आता है फिगर के आधार पे, ठीक है। फिगर के आधार पे कैसे आएगा, ध्यान दीजिएगा ज़रा। जैसे ये स्क्वायर बना है और यहाँ पे ये एरो बना है, ठीक। अब आपको इस फिगर का Mirror Image बताना है कि क्या होगा। तो बच्चा देखो ये जो स्क्वायर बना है ये तो एज इट इज स्क्वायर बन जाएगा, इसमें कोई फर्क नहीं। जो सर्कल बना है वो सर्कल बन जाएगा, इसमें कोई फर्क नहीं। लेकिन अगर आप बहुत ध्यान से बेटा देखो तो ध्यान से देखने पे ये पता चल रहा है कि राइट वाले कोने पे, राइट वाले कोने से आपका ये तीर जैसा निकल रहा है। तो ये तीर किधर निकलेगा, लेफ्ट कोने से निकलेगा, मतलब कुछ इस प्रकार। तो कहने का मतलब ये था कि ये तीर मिरर के पास था, यहाँ पे भी ये मिरर के पास है, लेकिन इस वाले फिगर में ये तीर राइट साइड को जा रहा था, इस वाले फिगर में ये तीर लेफ्ट साइड को जाने लगा, और इसी को कहते हैं हम क्या, आपका Mirror Image, ठीक है। अब ये लेटर में भी हो गया, नंबर में भी हो गया और फिगर में भी हो गया, और कभी-कभी लेटर और नंबर कंबाइन करके आ जाता है, ठीक है। ये आपका टोटल क्या कहलाया, Mirror Image कहलाया। इसके बाद बेटा अगर हम बात करें तो हम बात करने जा रहे हैं वाटर इमेज की। यहीं पे आपको वाटर इमेज भी समझा देते हैं कि व्हाट इज वाटर इमेज और वाटर इमेज किस तरह से वर्क करती है, ये जानना भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक। वाटर इमेज में जो कहानी होती है बेटा वो टॉप से बॉटम बनती है और बॉटम से टॉप।
ठीक है, मतलब जब Mirror Image थी तो वो लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट कर रही थी, और वाटर इमेज आ गई तो ये बॉटम का टॉप और टॉप का बॉटम करेगी। ठीक है, अब इसमें भी अगर हम बेटा बात करें टाइप्स की तो इसमें भी तीन टाइप होते हैं। पहला होता है आपका लेटर का। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने ये ए बनाया, अब हमें इसका वाटर इमेज बनाना है बेटा, तो ध्यान दीजिएगा इसका ये जो वी जैसा बन रहा है ये ऊपर की तरफ बन रहा है, तो यहाँ वी नीचे की तरफ बनेगा और ये बीच में इस तरह से कट हो जाएगा, ये कहलाया वाटर इमेज। इसी तरह से नंबर में देखिए, नंबर में बेटा हमने बनाया आपका क्या, थ्री। ठीक है, अब जब आपको इस थ्री की वाटर इमेज बनानी होगी तो बेटा ये छोटा सर्कल टॉप पे है, यहाँ छोटा सर्कल बॉटम में होगा, बड़ा सर्कल बॉटम में है, यहाँ बड़ा सर्कल टॉप पे होगा। ठीक है, कहने का मतलब मिरर के जो पास है वो अब भी पास है, मिरर से जो दूर है वो अब भी दूर है, लेकिन टॉप का बॉटम बन गया और बॉटम का टॉप बन गया। ठीक है, इसी प्रकार से <coughs> फिगर वाला बेटा देख लो। जब आप फिगर वाला देखोगे, फॉर एग्जाम्पल हमने ये एक ट्राइंगल बनाया और ये ऐसे बनाया, अब आपको इसका वाटर इमेज बनाना है तो बेटा ये ट्राइंगल आपका इस तरह से बन जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसका जो ये टॉप है ये टॉप पे था तो इसका ये टॉप बॉटम में आ गया और जो बॉटम में बेस लाइन थी वो आपकी टॉप में आ गई। ठीक है, this is all about mirror image and water image. अब इससे ज़्यादा मिरर और वाटर में कुछ नहीं है। अब हम इसके क्वेश्चंस को बनाएंगे और तब आप एक एक क्वेश्चन को देखते जाइए और समझते जाइए और वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। इसका अगर आपने स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट बेटा बिल्कुल ले सकते हैं। ठीक, चलिए अब आइए क्वेश्चंस बनाते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे लिखा है और इस पर्टिकुलर फिगर का आपने बनाना है क्या, Mirror Image. ठीक है, चलो बेटा देखते हैं। देखो ये जो बेटा इस तरह से आप देख पा रहे हैं एक ई बन रहा है, बोलो हाँ कि ना। तो जब ये ई इस प्रकार से बन रहा है, डबल हो रहा है, डबल को छोड़ दो, सिंगल देखो, जब ये ई ऐसे हो रहा है तो अगर आप इसका Mirror Image बनाओगे तो यही ई इस तरह से हो जाएगा। ठीक है, अच्छा इसके बाद बेटा आपने देखा कि यहाँ पे ये तीन लाइनें नीचे को हो रही हैं तो यहाँ पे भी ये तीन लाइनें नीचे को हो जाएंगी, बोलो हाँ कि ना। इसके बाद आपने देखा बेटा ये चीज़ ऐसे हो रही है तो यहाँ पे भी ये चीज़ ऐसे हो जाएगी। ठीक, इसके बाद बेटा देखो ये लेफ्ट साइड पे आपकी तीन लाइनें जा रही हैं, इस लेफ्ट की जगह ये लाइनें कहाँ जाएंगी बेटा, राइट में जाएंगी। पहले तो ऐसा ई ढूंढो कि कहाँ पे बन रहा है, तो बेटा अगर हम ऐसे ई की बात करें तो ए में बन रहा है, ऐसा ई बी में भी बन रहा है, ऐसा ई सी में नहीं बन रहा क्योंकि यहाँ बेस में दो लाइनें हैं, यहाँ पे लाइनें ऊपर की हो रही हैं तो ये भी नहीं बनेगा।
अब आंसर या तो ऑप्शन नंबर ए होगा या फिर बी होगा। अब बेटा आपको देना है ध्यान, और वो ध्यान आपको इस पे देना है कि यहाँ पे इस ई की ये जो बीच वाली डंडी है ये बेटा बड़ी है, ठीक है। यहाँ पे इस ई की बीच वाली ये जो डंडी है ये छोटी हो रही है, जो हमारे फिगर को मैच नहीं कर रही। So the right answer of this question is what? Option number B. और यही फिगर बेटा आपका क्या कहलाता है? ये आपका फिगर बेस्ड Mirror Image कहलाता है। और आपने देखा कि हमने इसमें और कुछ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ आपका राइट का लेफ्ट और लेफ्ट का राइट किया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर टू, फटाफट से बनाइए और बताइए कि क्या रहा क्वेश्चन नंबर टू का सही जवाब, ठीक है। चलिए अब आइए इसे बेटा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे अगर आप देखो तो ये इस तरह से ट्रायंगल बन रहा है, तो बेटा यही ट्रायंगल आपका इस तरह से बन जाएगा यहाँ पे। बोलो हाँ कि ना। पहला फिगर तो ऐसा आएगा। अब जब शुरुआत ऐसी होगी तो वो शुरुआत ए में नहीं मिल रही, वो शुरुआत बेटा बी में भी नहीं मिल रही, मिल कहाँ पे रही है ध्यान दो, या तो सी में या फिर डी में। इसके बाद बेटा ये जो आपका ऐसे गया, ये यहाँ पे बेटा आपका ऐसे जाएगा, ठीक है। बेस में लाइन है, यहाँ पे भी बेस में लाइन हो गई। लेकिन एक चीज देखो बेटा, क्या यहाँ पे ट्रायंगल में कोई कट है? ट्रायंगल के अंदर कोई भी कट नहीं है। यहाँ पे इन्होंने ट्रायंगल के अंदर कट लगाया है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी भी नहीं बनेगा। The right answer of this question is what? Option number D. उम्मीद करते हैं आपको ये क्लियर हो जाएगा। और हाँ, पूरे फिगर की वो Mirror Image बनाने की कोई भी नीड नहीं है, आप आधे फिगर को भी सॉल्व करके एलिमिनेशन कर सकते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। इसमें बेटा एक छोटा सा करेक्शन है और वो करेक्शन ये यहाँ पे ऐसे बढ़ा लेना, ठीक। अब आइए बनाते हैं। इसी एक फिगर की वजह से जो इसमें करेक्शन थी, इसी एक फिगर की वजह से आपका सारा आंसर निकल आएगा। बेटा देखो कैसे, इसमें ये चीज़ राइट की तरफ घूम रही है, तो जब हम यहाँ पे बनाएंगे तो बेटा इसमें ये लेफ्ट की तरफ घूमेगी, ठीक। यही चीज़ यहाँ पे ये जो इस तरह से बनी हुई है बेटा, ये आपको कहाँ चाहिए? ये आपको इधर साइड चाहिए, मतलब दूसरी साइड पे इस तरह का फिगर आपको चाहिए होगा, ठीक। अब आपने देखा कि ये फिगर जा किधर रहा है, ये लेफ्ट की तरफ जा रहा है, तो हम जो फिगर निकालेंगे बेटा वो हमारा किधर की तरफ जाएगा? वो सीधी सी बात है हमारा बेटा राइट की तरफ जाएगा, मतलब कुछ इस तरह से वो फिगर बन रहा होगा, ठीक। अब बेटा यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो दोनों ये जो कर्व है ये दोनों एक ही साइड दिख रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए नहीं बनेगा।
और एक चीज़ और बेटा देखना, ये जो आपका राइट की तरफ इस तरह से हो रहा है ना, ये बेटा आपका लेफ्ट की तरफ इस तरह से होगा। ये उतना अच्छा बना नहीं, ध्यान दीजिएगा। फिर ये जो फूला हुआ यहाँ पे पार्ट एक दिख रहा है, ये राइट की तरफ दिख रहा है, जो कि आपका लेफ्ट की तरफ बन जाएगा। ठीक है, I hope आपको मेरी ये बात समझ में आ रही होगी। ठीक, और जब ये बात समझ आ रही होगी तो आप बेटा देख पा रहे होगे यहाँ डंडियों पे हमको दोनों साइड वर्क चाहिए, जबकि यहाँ एक साइड वर्क है, यहाँ पे भी एक साइड वर्क है और दूसरी साइड गलत हो रहा। ठीक है, इसलिए आपका ए सी डी कट गया। The right answer of this question is what, option number B. ठीक है, अब आप ये कहोगे मैम मिरर तो इधर लगा है, तो बेटा अगर इधर भी लगा है तब भी तो कुछ फिगर ऐसे ही बनेगा, ये फिगर उठा के आप इधर कर देना। ठीक, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा और इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। आइए फटाफट से इस क्वेश्चन की Mirror Image को बनाते हैं। बेटा ध्यान दीजिएगा, ये जो एक बॉक्स बना है ये बिल्कुल आप इस तरह का एक बॉक्स बना लीजिए, बॉक्स में कोई भी चेंजेस नहीं होते। दूसरी चीज़, ये बॉक्स के लेफ्ट कोने पे कुछ इस प्रकार का दिख रहा है, तो सीधी सी बात है ये बॉक्स के राइट कोने पे कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। और अब आप देखिए कि ऐसा फिगर आपको कहाँ दिख रहा है। तो बेटा देखो, ये बॉक्स के बीच में दिख रहा है, ये गलत, ये बॉक्स के लेफ्ट में दिख रहा है, ये गलत, ये तो फिगर से ही मैच नहीं कर रहा, ये भी गलत। The correct answer of this question is what, option number B. बहुत टाइम ऐसा होगा बेटा कि आप फिगर को ड्रॉ नहीं कर पा रहे होगे, क्योंकि हो सकता है आपकी ड्राइंग ना अच्छी हो या आप वैसा डायग्राम ना बना पाए। तो उसमें एक अच्छा तरीका ये है कि आप बस एलिमिनेशन कर लो कि ये चीज़ लेफ्ट में है अगर, तो Mirror Image बनने के बाद ये चीज़ राइट में होगी। ठीक है, अगर वाटर इमेज है तो जो चीज़ टॉप पे शेड है वो चीज़ बॉटम पे शेड हो जाएगी, लेकिन अगर Mirror Image में कोई चीज़ ऊपर को शेड है तो वो ऊपर को ही शेड रहेगी। बस ये देखना कि लेफ्ट में है कि राइट में है। ठीक है, क्योंकि टॉप बॉटम का फर्क सिर्फ वाटर इमेज में आता है और लेफ्ट राइट का फर्क सिर्फ और सिर्फ Mirror Image में आता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। बेटा बहुत ध्यान से इसको देखिए, यहाँ लिखा है रीड, इस रीड से कुछ नहीं मतलब है, लेटर का कन्वर्जन कर लीजिए। देखिए बेटा, ये जो आर आपका ऐसे बन रहा है, ये आर बेटा ऐसे बनेगा, ये जो ई ऐसे बन रहा है ये बेटा ई ऐसे बनेगा, ये जो ए ऐसे बन रहा है ये ऐसे ही बनेगा, जो डी ऐसे बन रहा है वो डी ऐसे बनेगा। क्यों? क्योंकि ये लेफ्ट में था ये राइट में हो गया, ये राइट की तरफ था ये लेफ्ट की तरफ हो गया। सिमिलरली ये ई राइट की तरफ खुल रहा है, यहाँ पे ये लेफ्ट की तरफ खुलने लगा। अब आप देख लो बेटा कि ऐसा आपको कहाँ दिख रहा है, यहाँ तो सीधा दिख रहा है, यहाँ पे ये वाटर इमेज बनी है ये भी गलत, यहाँ सीधा दिख रहा है ये भी गलत। ऑप्शन नंबर डी is the right answer of this question. ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। ठीक है, अब बेटा इसको ध्यान देने वाली बात है, आइए देखते हैं। अगर इसके स्पेस पे जाओ तो फेस पे कोई चेंज वैसे भी नहीं आएगा। हाथों में ये चीज़ जो इधर बनी है यही हाथों में ये चीज़ यहाँ पे बन जाएगी और यहाँ पे सर्कल बन जाएगा। बोलो हाँ कि ना। अब ऐसा कहाँ पे दिख रहा है बेटा, तो बी एलिमिनेट कर दो, बाकी A C D as it is रहेंगे। बात आती है पैरों की। बेटा ये जब ऐसे खुलेगा और इधर जाएगा मतलब लेफ्ट में, तो ये चीज़ ऐसे खुल के राइट में जाएगा। ये लेफ्ट की तरफ इसका पैर जा रहा था, हमने इसका पैर लेफ्ट की तरफ ना करके राइट की तरफ मोड़ दिया। बेटा ऐसे जाएगा और ऐसे जाके फिर ये इधर को जाएगा। क्यों? क्योंकि ये पैर लेफ्ट की तरफ था तो हमने ये राइट की तरफ मोड़ दिया। इसके बाद बेटा ये राइट की तरफ लाइन ज़रूर थी लेकिन मुड़ा लेफ्ट की तरफ, तो ये लाइन लेफ्ट की तरफ ज़रूर रहेगी लेकिन मुड़ेगी राइट की तरफ। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ ये लेफ्ट की तरफ मुड़ रही है, यहाँ ये राइट की तरफ। अब इसके पैरों पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ तो पैर एज it is है, ये गलत। यहाँ पैर अपोजिट डायरेक्शन में है, ये गलत। यहाँ पे देखिए वैसे ही पैर दिख रहे हैं जैसे हमें चाहिए। So option number C is the correct answer of this question. उम्मीद करते हैं आपको ये छः के छः सवाल बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे और कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं हुई होगी। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर सात, आओ बेटा इसको बनाते हैं। बहुत आसान, बहुत जल्दी एलिमिनेशन। काइट तो एज it is रहेगी, चाहे मिरर बनाओ चाहे वाटर बनाओ। ठीक, इसको ऐसे कट कर लो। अब देखो बेटा ये चीज राइट साइड में हो रही है, कहाँ हो रही है बेटा? राइट साइड में हो रही है। सर्कल तो हमें कहाँ चाहिए होगी? हमें लेफ्ट में चाहिए होगी। यहाँ लाइनें लेफ्ट की तरफ है, हमें यहाँ लाइनें राइट की तरफ चाहिए होंगी। यहाँ लाइन राइट में ऊपर की तरफ है, हमें यहाँ लाइन लेफ्ट में ऊपर की तरफ चाहिए होगी। ठीक, मिरर इधर लगाओ चाहे इधर लगाओ, राइट का लेफ्ट, लेफ्ट का राइट ही होना है। ठीक, अब ऐसा फिगर बेटा देख लो कहाँ पे मिल रहा है। ऐसा फिगर ए में नहीं मिल रहा, ऐसा फिगर बेटा सी में नहीं मिल रहा, ऐसा फिगर डी में भी नहीं मिल रहा। The right answer of this question is what? Option number B, क्योंकि ऐसा आंसर आपको केवल ऑप्शन बी में दिख रहा है। ठीक है, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। आइए इसको देखते हैं। ये बहुत इजीली एलिमिनेट होगा, देखो कैसे। ये वाला जो पोर्शन, मतलब एक सर्कल बना, ऐसे क्रॉस बना, इस क्रॉस में ये वाला जो पोर्शन है जो शेडेड है बेटा, वो राइट साइड में शेडेड है। हम किधर शेड करेंगे? हम इस पोर्शन को लेफ्ट साइड में शेड करेंगे। ठीक, अब बेटा देखो कहाँ पे लेफ्ट में शेड नहीं है, यहाँ पे तो ये राइट में शेड है, ये गया, यहाँ राइट में शेड है, ये भी गया, यहाँ बॉटम में शेड है, ये भी गया। The correct answer is what? Option number A. क्यों? और ये जो तीर बना है ये बेटा राइट में बना है, यही तीर आपका लेफ्ट में बन जाएगा, और लेफ्ट में तीर और शेड दोनों थे, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। ठीक, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। ठीक है, आइए इसको देखते हैं ध्यान से। बेटा ये भी एलिमिनेट, देखो ये जो बूंद आप देख पा रहे हो बेटा, ये बूंद लेफ्ट की तरफ जा रही है, तो हमें जो बूंद चाहिए होगी वो राइट की तरफ चाहिए होगी। बोलो हाँ कि ना? इसका Mirror Image बनाओगे ना तो इसका Mirror Image ये बूंद किधर को होगी? राइट की तरफ होगी। यहाँ बूंद लेफ्ट की तरफ ए गया, बी गया, और यहाँ डी भी आपकी लेफ्ट की तरफ ये भी गया। So the correct answer of this question is what? Option number C. केवल एक बूंद के डायग्राम से ही फर्क पड़ गया। ठीक, चलिए move on to the question number दस। आइए क्वेश्चन नंबर दस को बनाते हैं। ठीक बेटा, ये जो टू आपका ऐसे बन रहा है, जाहिर सी बात है जो टू ऐसे बन रहा है, यही टू जब आप Mirror Image में बनाएंगे तो ऐसा बनेगा। ठीक है, अच्छा ये यहाँ इस कोने पे है, मतलब मिरर के पास है, तो यहाँ पे भी ये मिरर के पास दिखेगा। बोलो हाँ कि ना? बेटा यहाँ पे तो ये टू दिख नहीं रहा, यहाँ पे ये सीधा दिख रहा है, ये गलत, यहाँ ये सेवन दिख रहा है, ये गलत। इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर सी। कैसे? वो आपने देखा सिर्फ टू की इमेज से। लेकिन एक बात याद रखना, जो मिरर के पास वो मिरर के पास, जो मिरर से दूर वो मिरर के दूर। ठीक है, चलिए। सो, आपने ये जो दस क्वेश्चन देखे, ये दस के दस के दस क्वेश्चन आपने बेटा सारे के सारे फिगर के आधार पे देखे। ठीक है, अब चलिए आगे और देखते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर इलेवन ये रहा, और ये क्वेश्चन जो आप बेटा देख पा रहे हैं इसमें आपको Mirror Image बनानी है पर्टिकुलर वर्ड की। ठीक, अब आओ बेटा ध्यान देना, एक चीज बताओ, ये जो बेटा P बन रहा है ये लेफ्ट कोने पे बन रहा है, इसका मतलब ये P किस कोने पे बनेगा बेटा? ये P जाके राइट कोने पे पलट के बन जाएगा। अब जब ये P right कोने में पलट के बन जाएगा तो यहाँ तो राइट पे P दिख नहीं रहा, यहाँ पे भी नहीं दिख रहा और यहाँ पे भी नहीं दिख रहा। The right answer of this question is what? Option number C, और वो भी ऑप्शन एलिमिनेशन से। क्यों? क्योंकि ये लेफ्ट कोने पे था तो ये राइट में बनेगा, ये राइट कोने पे था तो ये लेफ्ट कोने पे बनेगा। ठीक है, और जैसे ही आपने P बनाया सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। The answer is what? Option number C. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। देखिए अब इसको मैं आपको पूरा बना के दिखाऊंगी कि किस तरह से ये बनेगा। देखिए यहाँ पे ये जो आप M देख पा रहे हैं बेटा, ये M आपका लेफ्ट साइड में है, तो यही M आपका कहाँ बन जाएगा बेटा? ऐसे करके राइट में बन जाएगा। O का O रहेगा क्योंकि सर्कल बदलता नहीं, V का V रहेगा, ये भी नहीं बदलता। लेकिन <coughs> ये जो E है बेटा, जो राइट की तरफ खुल रहा है, यही E आपका लेफ्ट की तरफ खुलने लगेगा। और जैसे ही आप इसको ध्यान दो बेटा, तो यहाँ पे तो M आपका उल्टा हो रहा है, ऑप्शन सी ऑप्शन डी बनेगा नहीं। यहाँ राइट कोने पे M चाहिए तो E हो रहा है, ये भी आपका नहीं बनेगा। So the right answer of this question is what? Option number B. उम्मीद करते हैं आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। फटाफट से बनाइए, आपके पास है 5 सेकेंड और बहुत जल्दी ही इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। ठीक है, चलिए फटाफट से बनाइए। <coughs> चलिए आइए इसको देखते हैं बेटा। जब आपने इस 6 को देखा तो ये जो 6 ऐसे बन रहा है बेटा, ये 6 आपका ऐसे बनेगा, लेकिन कहाँ पे? ये लेफ्ट कोने पे बना है, हमको ये कहाँ पे चाहिए बेटा? राइट कोने पे चाहिए। ठीक है, अब ये तो राइट कोने पे आ गया, चेक करो कहाँ पे है, ऑप्शन ए नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, और यहाँ जो 6 बन रहा है ये उल्टा बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। तो आप बताइए क्या होगा? तो right answer of this question is what? Option number B. ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको इतनी बात अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। ये है आपका फिगर बेस अगेन, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से आप एलिमिनेशन कर सकते हो। सर्कल का सर्कल रखो, ये जो लेफ्ट कोने पे डंडा दिख रहा है इसको राइट पे कर दो, ये जो ओवल आपको राइट पे दिख रहा है इसको लेफ्ट पे कर दो, ऊपर जो लाइन दिख रही है वो ऊपर ही रहेगी और बेस में जो ओवल दिख रहा है वो बेस में ही रहेगा। अब चेक करो बेटा, ऐसा आपको कहाँ दिख रहा है, ना ए में है ना बी में है और ना ही आपका डी में है। So the right answer of this question is what, option number C. ये तो आपको पता ही हो गया होगा कि क्यों। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन हो रही होगी कि मैम मिरर तो इधर लगा है, तो बेटा अगर इधर भी लगा है तब भी यही होगा, ऊपर लाइन नीचे ओवल, ठीक है। ये मिरर के पास, ये मिरर के पास, ये मिरर से दूर, ये मिरर से दूर, तब भी यही बनेगा और ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। आइए फटाफट से क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे ध्यान देते हैं। देखिए ये जो बेटा एस बना है, ये एस कुछ ऐसा बनेगा, बोलो हाँ कि ना। लेकिन बेटा ये एस लेफ्ट कोने पे है, आपको कहाँ चाहिए, राइट कोने पे। तो बेटा ये कुछ इस प्रकार का एस बना दो। उसके बाद ये जो ई बना है इस तरह से बेटा ई बना दो, ठीक है। अब ध्यान देना, ऐसा आपको कहाँ नहीं दिख रहा। नीचे देखो यहाँ फाइव दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी ये ऐसे ही चला गया, ठीक। एलिमिनेशन करेंगे। इसके बाद बेटा देखो यहाँ पे ये वाई है, ये वाई ऐसे है, यहाँ पे ये जो आर है ये आर ऐसे है और ए आपका एज it is है। ऐसा आपको बेटा कहाँ कहाँ पे दिख रहा है देख लीजिए। यहाँ पे आर सीधा बन रहा है जबकि हमें उल्टा चाहिए, ऑप्शन नंबर सी भी गया, ठीक। अब ए और बी में से एक आंसर होगा। यहाँ देखो बेटा ई आपका सीधा बन रहा है जबकि ई आपको उल्टा चाहिए, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए भी गया। The right answer of this question is what, option number B. और उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह ये रहा आपके सामने। आइए फटाफट से क्वेश्चन नंबर सोलह को सॉल्व करते हैं। देखो बेटा यहाँ पे ये जो ई दिख रहा है ये आपका यहाँ दिखने लगेगा और यहाँ पे जो ई दिख रहा है ये आपका यहाँ दिखेगा। दोनों साइड पे ई दिखेंगे, हर ऑप्शन में दिख रहा है। ये जो यहाँ पे एन सी दिख रहा है बेटा इस तरह से, ये सी आपको ऐसा दिखेगा यानी पलटा हुआ। बेटा देखो ऑप्शन नंबर ए एलिमिनेट, क्योंकि सी सीधा दिख रहा था, ठीक। इसके बाद बेटा यहाँ देखो ऑप्शन बी भी एलिमिनेट, क्योंकि एन आपका एज इट इज दिख रहा है, तो बी को भी एलिमिनेट करो। अब या तो सी होगा या फिर डी होगा। बेटा ये जो यू ऐसे बना है, ये Mirror Image बनने के बाद भी यू ऐसे ही बनेगा, जबकि यहाँ पे देखो यू आपका बेटा पलट रहा है, तो ये भी गया। The right answer of this question is what? Option number D. मैं आपको इसीलिए हर क्वेश्चन में ये तक बता दे रही हूँ कि कोई भी ऑप्शन क्यों एलिमिनेट हो रहा है, ताकि आप समझ पाएँ किसकी Mirror Image क्या बनती है। ठीक, चलिए <coughs> क्वेश्चन नंबर सत्रह, आओ बेटा इसका Mirror Image बनाते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये जो वन ऐसे दिख रहा है, ये वन बेटा ऐसे दिखेगा, बोलो हाँ कि ना। ठीक, यहाँ पे देखो यही वन बेटा सीधा दिखने लगा, तो ऑप्शन नंबर डी एलिमिनेट। ठीक है, इसके बाद बेटा ये जो थ्री ऐसे बना है, ये थ्री ऐसे बनेगा। ठीक है, ये थ्री ऐसा कहाँ दिख रहा है बेटा? सब में दिख रहा है। एल की बात करें, जो एल ऐसा दिख रहा है वो एल कुछ ऐसा दिखेगा। ठीक, अगर एल में देखें तो ऑप्शन नंबर सी एलिमिनेट, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एल आपका बेटा सीधा है। ठीक, ये भी गया। अब बेटा ध्यान से देखना, यहाँ पे अगर इस के को देखो बेटा, ठीक है, तो ये के भी आपका सीधा लग रहा है, मतलब ये भी आपका गया। ठीक, अच्छा, तो फिर बचा क्या बेटा? ए गया, सी गया, डी गया। The correct answer of this question is what? Option number B. क्यों? ये आपका वन की वजह से कट गया, ये आपका एल की वजह से कट गया, ये आपका के की वजह से कट गया। The correct answer of this particular question is what? Option number B. ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ। अभी जितना भी चल रहा है बेटा ये Mirror Image है, आगे आपको Water Image भी देखने को मिलेगा। ठीक, चलिए यहाँ पे बेटा ये जो फाइव बना है, यही फाइव बेटा आपका ऐसे बनेगा, बोलो हाँ कि ना। तो ढूंढ लो ऐसा फाइव कहाँ दिख रहा है, ना यहाँ दिख रहा, ना यहाँ दिख रहा, ना यहाँ दिख रहा। The correct answer of this question is what? Option number A. ठीक, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। आइए इस पे ध्यान देते हैं। बेटा ये जो आपका एक बॉक्स बना है, ये बॉक्स आप यहाँ पे भी बना लो। ठीक, ये आपने ये जो कट करके ऐसे देखा है, ये राइट पे बन रहा था, यहाँ आके ये चीज़ लेफ्ट पे बनेगी, बोलो हाँ कि ना। और जब लेफ्ट पे बनेगी तो ऑप्शन ए को एलिमिनेट करो, ऑप्शन बी को एलिमिनेट करो। The right answer is what? या तो सी या फिर डी। आपको पता है कि ये सर्कल के लेफ्ट साइड पे कट हो रहा है, तो जब यहाँ पे बेटा ये ऐसे करके कुछ सर्कल बन रहा होगा तो ये कट राइट साइड पे होगा। ठीक है, इसका मतलब सी भी गया। The right answer is what? Option number D. क्योंकि जिधर ये लाइन है उसके ऑपोजिट ये लाइन है, तो जिधर ये लाइन है उसके ऑपोजिट ये लाइन, जबकि सी में दोनों साइड लाइनें सेम हो रही थी। तो ए बी सी कट जाएगा, the right answer is what, option number D हो जाएगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं, ठीक, आइए फटाफट से बनाते हैं बेटा। यहाँ देखिएगा, ये जो बेटा ऐसे करके हेक्सागोन बना है, ये जो शेड हो रहा है ये लेफ्ट पे हो, सॉरी राइट पे हो रहा है, तो यहाँ पे ये जो हेक्सागोन बन के शेड होगा ये बेटा कहाँ पे होगा, ये लेफ्ट साइड में शेड होगा नीचे। यहाँ राइट में शेड हो रहा है, यहाँ ऊपर शेड हो रहा है, यहाँ भी ऊपर शेड हो रहा है, तो the correct answer is what, option number D. आपने देखा कि बहुत छोटे छोटे मार्क्स से आप आराम से एलिमिनेशन कर ले जा रहे हैं, और जब आप छोटे छोटे मार्क्स से एलिमिनेशन कर ले जा रहे हैं तो आपको पूरा बनाने की नीड नहीं है। तो आपने 20 सवाल देखे और उम्मीद करते हैं आपने हर तरह का सवाल देख लिया, उसमें लेटर भी था, उसमें नंबर भी था, उसमें फिगर भी था और उसमें वर्ड भी थे, और सारे क्वेश्चन मुझे ऐसा लगता है कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर भी हो गए होंगे, कोई प्रॉब्लम किसी भी क्वेश्चन में नहीं आई होगी। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। आओ बेटा इसको बनाते हैं। यहाँ पे आपने एक सर्कल बनाया, ये लेफ्ट से राइट की तरफ ऐसे लाइन गई तो ये राइट से लेफ्ट की तरफ, फिर ये ऐसे करके स्प्लिट हो गई तो यहाँ पे भी ये ऐसे करके स्प्लिट हो गई। यहाँ पे ये लाइनें ऐसे जा रही थी, ठीक है, तो यहाँ पे भी बेटा ये लाइनें कुछ ऐसे जाएंगी, कोई दिक्कत इतने में तो है नहीं, ठीक है, क्लियर है। राइट को जा रही थी, यहाँ पे लेफ्ट को जाएंगी। अच्छा, इसके बाद देखना बेटा, ये ऐसे करके कर्व बना है तो यहाँ पे भी ये ऐसे करके कर्व बनेगा। ये चिड़िया ऐसे उड़ रही है तो यहाँ पे भी ये चिड़िया ऐसे करके उड़ेगी, ठीक है। अब आप देख लो ऐसा आपको कहाँ दिख रहा है। देखो यहाँ पे तो एरो में फर्क है, ऑप्शन ए गया, यहाँ एरो में फर्क है, बी भी गया। अब बेटा ये दोनों सेम लग रहे हैं, लेकिन शेड चाहिए लेफ्ट कोने पे, यहाँ शेड मिल रहा है राइट कोने पे, ऑप्शन डी भी गया। The right answer of this question is what, option number C. और आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इतने में कोई दिक्कत भी नहीं आई होगी और आपको समझ में भी आ गया होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। परेशान मत हो, ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं, पहले मिरर पे भी हैं, फिर वाटर पे भी हैं, और साथ ही साथ क्लॉक में अगर Mirror Image बनती है तो उसको कैसे करते हैं वो भी हम आपको बता देंगे। ठीक है, चलिए आओ बेटा यहाँ देखते हैं, यहाँ पे ये जो टी अगर लिखा है इस तरह से, यहाँ पे भी ये टी आ जाएगा। ई अगर ऐसे लिखा है तो ये ई ऐसे आ जाएगा, ऐसे आर लिखा है तो ये आर ऐसे आ जाएगा। लेकिन ये लेफ्ट से राइट की तरफ लिखा है, यही चीज़ हम क्या चाहिए, राइट से लेफ्ट की तरफ, तो T E R as it is है। यहाँ पे नहीं है बेटा, ऑप्शन नंबर बी गया। यहाँ पे ई सीधा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी गया। या तो ए होगा या फिर डी होगा, और इसका आंसर डी होगा। क्यों बेटा, जी यहाँ पे सीधा बन रहा है, ये जी कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। और जब ये जी कुछ इस तरह से बनेगा, मतलब ये अंदर की तरफ फोल्ड होगा ऐसे करके, ठीक है। तो जब ये जी इस तरह से बनेगा आपका, यहाँ पे ऐसे खड़ा करके उसके बाद ऐसे, तो ये जी इस जी से मैच नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन ए भी नहीं होगा। The right answer of this question is what, option number D. Small letter और कैपिटल लेटर दोनों ही आपको बनाने आने चाहिए। इसी तरह से नंबर भी आपको बनाना आना चाहिए, और जब ये तीनों आपको बनाना आ जाएगा तो कोई भी परेशानी किसी भी फिगर में आपको नहीं होगी, ठीक है। चलिए आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 23, और इससे आसान सवाल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये फिगर दिया है, आपको बताना है इसका क्या चीज़, Mirror Image. तो बेटा ये जेड आपका कुछ इस तरह से बनेगा, बोलो हाँ कि ना। लेकिन इस जेड में एक चीज़ है, क्या बेटा, इस जेड में ये राइट साइड पे एक लाइन खिंच रही है, यहाँ भी ये जेड पे लेफ्ट साइड में लाइन खींचेगी। अब ध्यान दो, यहाँ पे कोई लाइन नहीं है, ऑप्शन ए गया। यहाँ पे कोई लाइन नहीं है, बी गया। यहाँ पे भी कोई लाइन नहीं है, डी गया। The correct answer of this question is what, option number C. और उम्मीद करते हैं कि क्लियर हो गया होगा। क्यों? क्योंकि आपको सिर्फ एक लाइन के माध्यम से एलिमिनेशन करना था, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। जहां पे भी वाटर इमेज बनानी होगी वहां क्वेश्चन में मेंशन होगा, ठीक। चलिए तो आपके पास है 10 सेकेंड, पहले आप इसको ट्राई करिए फिर हम इसे बनाएंगे। चलिए जल्दी से बनाइए, चलिए जल्दी से इसको बनाते हैं। देखो बेटा यहाँ पे ये जो ट्राइंगल बन रहा है इसमें तो कोई चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये Mirror Image है, अब आगे देखिए बेटा, यहाँ पे ये चीज़ जो इधर को जा रही थी ये यहाँ पे इधर को जाएगी, और जो कट आपका ऐसे लग रहा था वो कट आपका ऐसे लगेगा। बोलो हाँ कि ना, कोई दिक्कत इतने में नहीं, ठीक है। अब एक बात बताओ बेटा, जो यहाँ पे ऐसे करके शेड हो रहा था वही चीज़ आपकी यहाँ पे ऐसे करके शेड हो जाएगी, ठीक है। तो आपने देखा ऐसा शेड ए में भी है, बी में भी है और सी में भी है, डी में नहीं है। ये कट कर दो। राइट में शेड है, हमने लेफ्ट में शेड कर लिया। लाइन को देखो बेटा, ये जो ऐसे करके बन रहा है ना, ये ऐसे ही रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। इवन जो ये ऐसे है लेफ्ट की तरफ, राइट की तरफ ऐसे हो जाएगा, और ये जो राइट की तरफ खुल रहा है ये लेफ्ट की तरफ। ये चेक कर लो कहाँ, सी में भी नहीं है, बी में भी नहीं है। The right answer of this question is what, option number A, that is इसका ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। अब बेटा यहां से आपको जो करना है वो आपको क्या करना है वो आपको ध्यान देना होगा। यहाँ पे आपको बनानी है Mirror Image. ओके, इसमें भी अभी आपको Mirror Image ही बनानी है, आराम से बनाइए। देखिए आगे देख लेते हैं, इसमें मिरर है, इसमें भी बेटा मिरर है, और यहाँ से Water Image है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, यहाँ पे भी आपको इस पर्टिकुलर फिगर की Mirror Image ही बनानी है। चलो ये जो के बन रहा है बेटा ये के ऐसे बनेगा, ये जो सी ऐसे बन रहा है ये सी ऐसे बनेगा, ये जो एन ऐसे बन रहा है ये एन ऐसे बनेगा। इतने से कोई चीज़ एलिमिनेट होगी? आओ देखते हैं। के हो गया, सी हो गया, एन में अगर देखो तो ऑप्शन नंबर सी एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक। आइए ये एफ इस तरह से बनेगा बेटा, ठीक। आप एफ को देख लो कौन सा एलिमिनेट होगा, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये एफ पलट के बन रहा है, ठीक है। इसके बाद ये जो डी ऐसे बन रहा है ये डी बी की तरह बनेगा, ठीक है। बोलो हाँ कि ना। तो देख लो बेटा बी की तरह कहाँ पे बन रहा है, इसमें भी बन रहा है और इसमें भी बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ एस जो ऐसे बन रहा है वो एस ऐसे बनेगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। अब दिक्कत कहाँ पे है बेटा वो चीज़ आप ध्यान दीजिए। यहाँ ये जो फाइव ऐसे बन रहा है ये फाइव ऐसे बनेगा, ठीक है। मतलब लाइन ऊपर अगर बेस में है तो यहाँ पे भी ऊपर की तरफ होगी, यहाँ लाइन नीचे की तरफ हो रही है। ऑप्शन ए भी कट गया। The right answer of this question is what, option number D. और वो क्यों हुआ वो आपको अच्छी तरह से पता है, ओनली बिकॉज ऑफ फाइव, ठीक है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। आइए इसको बनाते हैं। बेटा यहाँ देखो ये जो बी ऐसे बन रहा है ये डी की तरह बनेगा और डी की तरह कहाँ नहीं बन रहा, यहाँ नहीं बन रहा, ठीक। अच्छा, ये जो जी ऐसे बन रहा है राइट की तरफ, मतलब ये जे ऐसे बन रहा है तो ये ऐसे बनेगा, ठीक, और ये इस तरह से बन जाएगा। सब में बन रहा है, किसी में ऐसा ना बन रहा हो, बन रहा है। आर बेटा ये जो ऐसे बन रहा है, अब तो आर सीख गए होगे, ऐसे बनेगा, और जब ये ऐसे बनेगा तो ऑप्शन डी भी कट जाएगा क्योंकि आर उल्टा हो रहा है। अब यहाँ पे बेटा ये जो एल ऐसे बना है ये ऐसे बनेगा, और यहाँ पे देखिए एल उल्टा बन रहा है, ऑप्शन ए भी कट गया। The right answer of this question is what, option number B. और उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। और ये था आपका पूरा का पूरा Mirror Image. इसके बाद जो हम डील करने जा रहे हैं आपके साथ है वो है आपका वाटर इमेज, ठीक। क्वेश्चन नंबर 27, और जैसा कि आप जानते हैं कि वाटर इमेज में आपको क्या करना है, वाटर इमेज में टॉप का बॉटम करना है, लेफ्ट राइट कुछ नहीं चेंज होता, वाटर इमेज में सिर्फ और सिर्फ टॉप बॉटम चेंज होगा। ये जी आप थोड़ा सा ऐसे बनाओ जैसे हम बनाते हैं वैसे जी नहीं है ये, ये कुछ इस तरह से जी है, ठीक। चलिए अब जब आपको इसका वाटर इमेज बनाना है तो बेटा ध्यान देना, देखो ये पी है, ये पी का डंडा हो गया, ये आपका कर्व ऊपर की तरफ है, यहाँ कर्व नीचे की तरफ होगा, ठीक। ये एल की लाइन है, एल की लाइन रही, ये बेस में है, यहाँ टॉप पे होगा, क्यों, टॉप बॉटम बदलता है। यहाँ पे ये लाइन ऐसे है, ये लाइन ऐसे रहेगी, ई एज इट इज रहेगा, डी एज इट इज रहेगा। जी की अगर हम बात करें बेटा तो ये जी कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि ये बेस में बन रहा है तो ये भी बेस में, ये टॉप पे बनेगा और ये ऐसा ई बन जाएगा, ठीक। अब कैंसिल आउट करने की बारी, यहाँ तो पी एज इट इज दिख रहा है, इसको कट कर दो। बात करें एल की तो एल सब जगह सही है, ई की बात करें बेटा तो ई एज इट इज बनेगा, और यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ ई पलट रहा है, ये कट गया, यहाँ भी ई पलट रहा है, ये कट गया। The right answer of this question is what, option number C, क्योंकि ई जो है वो राइट लेफ्ट में तभी बदलता है जब मिरर होती है, वाटर में वो एज इट इज रहेगा, ठीक। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की। वर्ड आपके सामने दिया है डॉलर, और इसको बनाना बहुत आसान। देखो डी तो नहीं बदलेगा, बोलो हाँ कि ना, ओ नहीं बदलेगा, एल बदलेगा कुछ इस तरह से, है ना, यहाँ पे भी एल बदलेगा इस तरह से, ए बदलेगा इस तरह से, और अगर हम आर की बात करें तो इस तरह से, ठीक है। आर एक बार सीख लो, आर का एक कर्व ऊपर को था, एक कर्व नीचे को तरफ होगा, ये नीचे लाइन जा रही थी, ये ऊपर लाइन जाएगी, ऐसे आर बनेगा। आओ चेक करते हैं पहले आर को। ये आर यहाँ पलट रहा है बेटा, डी कट गया, ठीक। एल की अगर बात करें तो दोनों एल राइट को खुलेंगे, यहाँ लेफ्ट को खुल रहे हैं, ये कट गया, ठीक। यहाँ पे डी सीधा बन रहा है, जबकि आपको डी सीधा ही चाहिए, ठीक है, तो सीधा ही चाहिए, यहाँ उल्टा बन रहा है, ये कट गया। The right answer is what, option number B. I hope आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 29, आइए इसको बनाते हैं बेटा। लिखा है nine one eight four two three, ठीक है, ये। अब बेटा देखो यहाँ पे जब आप बनाओगे तो वन एज इट इज रहेगा ऐसे, ये आपका ऊपर से नीचे आ रहा है, यहाँ पे नीचे से ऊपर जाएगा। नाइन बनाना है तो ये नाइन तो ऐसे ही रहेगा, ये हल्का सा कर्व और यहाँ पे ये ऐसे, ठीक। ऐसा नाइन सब जगह दिख रहा है, ऐसा वन भी सब जगह दिख रहा है, केवल यहाँ नहीं दिख रहा। सी कट गया बेटा, एट एज इट इज रहेगा। बात करते हैं फोर की, तो फोर ये ऐसे बनेगा, ये ऊपर की तरफ बना है, यहाँ ये नीचे की तरफ बनेगा, क्योंकि टॉप का बॉटम होता है। ये फोर चेक करो बेटा, तो ये फोर की वजह से ऑप्शन नंबर ए भी कट गया, ठीक है। अच्छा यहाँ पे बेटा देखो, ये जो थ्री आपका ऐसे बन रहा है ना, ऊपर वाला थ्री छोटा है तो यहाँ पे ये छोटा होगा नीचे वाला, ठीक है, और ये नीचे वाला बेस बड़ा है तो यहाँ ऊपर वाला बेस बड़ा होगा, ठीक, थ्री का। और ऐसा थ्री आपको बी में भी नहीं दिख रहा तो ये भी कट गया। The right answer of this question is what, option number D. उम्मीद करते हैं यहाँ तक चीजें क्लियर होंगी। Move on to the question number thirty. आइए इसे बनाते हैं बेटा। ये जो डी आपका बन रहा है, जो आपका नीचे की तरफ है, यहाँ ये ऊपर की तरफ दिखेगा। कहाँ दिख रहा है? इन तीनों में दिख रहा है, इसमें नहीं दिख रहा, कट कर दीजिए। ए की अगर हम बात करें बेटा तो ये कर्व ऊपर की तरफ है, यहाँ ये कर्व नीचे की तरफ आएगा, यहाँ तो पलट रहा है, ये भी नहीं बनेगा।
एल की बात करें तो बेटा ये एल ऐसे बनेगा और ऐसा एल आपको ऑप्शन नंबर बी में नहीं दिख रहा। The right answer of this question is what? Option number C. ठीक है, आई होप आपको मेरी ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। ठीक, तो आपने देखा कि हमने Mirror Image और Water Image आपको दोनों के क्वेश्चंस करा दिए, और इतना ही नहीं, आगे आपके बहुत क्वेश्चंस हैं, 31 है, 32 है, 33 है, 34 है, 35 भी है। ठीक है, कई सारे क्वेश्चंस हैं, इनको आपको बनाना होगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करके बताइएगा कि क्या रहा इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस का राइट आंसर। आई होप आपको Mirror Image और Water Image बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं हुई होगी। मंडे की क्लास में हमारी फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। उस टॉपिक को थोड़ा पढ़ के ज़रूर आइएगा और उस टॉपिक का नाम है काउंटिंग ऑफ फिगर। ठीक है, तो मंडे को काउंटिंग ऑफ फिगर पे डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care, thank you so much.